Hello friend, welcome to study with Saudagar. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग गुना बनाना सीखेंगे, एक अंक का, दो अंक का और तीन अंक का। जिन विद्यार्थियों को गुना बनाने में दिक्कत होती है वो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए हम लोग गुना बनाना सीखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक अंक का बनाएंगे, उसके बाद दो अंक का और उसके बाद हम लोग तीन अंक का बनाएंगे। एक अंक बनाने के लिए काफ़ी आसान है। सबसे पहले पाँच को आप लोग एक बार पढ़िए। जब हम लोग पाँच को एक बार पढ़ते हैं तो पाँच एकम पाँच होता है। अगर पाँच एक संख्या में लिखा था तो उसको लिख दीजिए, क्योंकि पाँच को जब लिखते हैं तो एक संख्या में नहीं पाँच ही लिखा था, इसलिए पाँच को लिख दिए। अब पाँच को सात बार पढ़िए। जब पाँच को सात बार पढ़िएगा तो पाँच सते पैंतीस होगा, और पैंतीस को जब हम लोग लिखते हैं तो कुछ इस प्रकार लिखते हैं, तीन और पाँच लिखते हैं। तो पैंतीस लिखते हैं तीन और पाँच, तो हम लोग इसके इकाई स्थान को यहाँ लिखेंगे, यानी पाँच को लिखेंगे, और इधर जो बचेगा इसको हम लोग शेष में रख लेंगे, यानी बाकी में रख लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग पाँच सते पैंतीस का पाँच लिखा और बाकी में क्या रख लिया, तीन। अब हम लोग लिखेंगे पाँच छके, क्या करेंगे, गुना करेंगे तो पाँच छके तीस होगा, और तीस और तीन को जोड़ कर देंगे तो तीस तीन कितना हो जाएगा, तैंतीस। हम अंतिम में इसको जोड़ देंगे। यही हमारा एक अंक का गुना इस तरीका से बन जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, दो अंक का बनाएंगे। दो अंक का बनाने के लिए सबसे पहले जिस तरह एक अंक का बनाते हैं उसी तरह लिखेंगे। छः तिया अठारह, अठारह का आठ, बाकी एक, क्योंकि अठारह कुछ इस प्रकार लिखते हैं। अठारह का हम लोग इकाई स्थान लिख दिए और एक जो था वो बाकी में बच गया। फिर छः सते बयालीस, बयालीस से कितना हो जाएगा, तैंतालीस। तैंतालीस लिखते हैं चार पर तीन, इसलिए तीन को यहाँ लिखेंगे और चार क्या हो जाएगा, बाकी में हो जाएगा। तैंतालीस का हमने क्या दिया, तीन, बाकी चार। छः को छः बार पढ़ते हैं तो छत्तीस आता है, और छत्तीस चार कितना हो जाएगा, चालीस। छत्तीस चार चालीस, तो हम लोग लिख देंगे चालीस। अब हम लोग क्या करेंगे, दो से फिर में सभी में गुना करेंगे, लेकिन दो से जब गुना करेंगे तो अब इस अंक को छोड़ना पड़ेगा, यहाँ से लिखना पड़ेगा। तो दो तिया छः हम लोग यहाँ से लिखेंगे, इसको छोड़ दीजिएगा, यही है दो अंक का गुना, आपको इसके छोड़ना पड़ेगा। तो हम लोग दो तिया छः लिख दिए। अब दो को सात बार पढ़ते हैं तो दो सत्ते कितना होता है, चौदह। चौदह कुछ इस प्रकार लिखते हैं, एक पर चार, तो चौदह का क्या लिखेंगे, चार, बाकी एक। फिर हम लोग क्या करेंगे, दो को छः बार पढ़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो छक बारह, और बारह एक कितना हो जाएगा, तेरह। तो हम लोग अंतिम में है इसलिए तेरह को लिख दिए। अब क्या करेंगे, सभी को जोड़ देंगे। तो यहाँ पर हम लोग आठ को आठ लिखेंगे, सबके सामने लिखें तो आपको अच्छा होगा जोड़ने में। छः और तीन को जोड़ेंगे तो नौ होगा, चार और जीरो को जोड़ेंगे तो चार होगा, फिर चार और तीन को जोड़ेंगे सात होगा, और एक इधर लिख देंगे। यही हो गया दो अंक का गुना। अब हम लोग सीखेंगे 3 ank ka guna कैसे बनाया जाता है। तो देखिए कहता है दो एकम दो, सबसे पहले एक अंक का जैसे बनाते हैं उस तरह बनाएंगे। दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो चौके आठ लिख दिए। अब देखिए ये इस अंक से सभी में गुना हमने कर दिया। अब सेकेंड वाला जो अंक है इससे अब सबको गुना करना है, लेकिन सेकेंड वाला को लिखना कहाँ है, यहाँ से। तो तीन से करेंगे, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ और तीन चौके बारह लिख दिए। अब हमको ये तीसरा अंक से करना है, लेकिन लिखेंगे यहाँ से। एक एक अंक आप छोड़ते जाइएगा, तीसरा अंक तो तीसरा जगह से लिखिएगा। तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस का जीरो, बाकी एक, पाँच तिया पंद्रह एक सोलह, सोलह का छः, बाकी एक, और पाँच चौक बीस और एक कितना हो जाएगा, इक्कीस हो गया। अब इसको आप लोग क्या करना है, जोड़ लेना है। कैसे जोड़ेंगे वो भी देखिए, इसके सामने कुछ ना है, हम लोग इस तरह लिख लिए ताकि आपको जोड़ने में आसानी हो। तो दो को सामने हम लिखेंगे दो, चार तीन को जोड़ते हैं तो क्या आता है सात, फिर छः छः को जोड़ते हैं तो बारह, और बारह पाँच कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह का लिखेंगे सात। अब देखिए सत्रह का सात बाकी एक बचा तो हम लोग एक साइड में लिख लेते हैं, यहाँ पर हम लोग एक लिख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर नौ आठ को जोड़ते हैं तो क्या आता है सत्रह, और एक कितना अठारह, अठारह का आठ बाकी एक। अब देखिए छः दो आठ, आठ एक नौ हो गया। अब एक एक कितना होगा दो, ये भी दो है बगल में, इसको जोड़ने के बाद इतना आ गया। इस तरह आप आसान तरीके से एक अंक, दो अंक और 3 ank ka guna बना सकते हैं। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।